नमो वित्रागाय, नमो अरिहंतानं, नमो सिथानं, नमो आयरियानं, नमो वस्यानं, नमो लोय सब्व साहुनं एसो पंच नमकारों, सब्व पाभपणाशनों, मंगला नंच सब्वेशिं, पड़मं हवै मंगलं, ओ नमो भगवते वासुदिवाय, ओम नमो भगवते वासुदिवाय, ओम नमस्दिवाय, जै सचिदान, प्रत्यक्षदादा भगवान मी साक्षिय, वर्तमाने महाविदे ख्षेत्रमा विचर्दा, तिर्थंकर भगवान स्री सिमंधर स्वामी में, अत्यांत भक्तिपुर्वक नमस्कार करूछू, वसल्य मूर्ती श्री दाधा भगवान में, अत्यांत भक्तिपुर्वक नमस्कार करूछू, तेत्री स्कोटी देवी देवतावने, अत्यांत भक्तिपुर्वक नमस्कार करूछू, वित्राग शासन देव देवी ओने, अत्यांत भक्तिपुर्वक नमस्कार करूछू, निस्पक्षपाती शासन देव देवी ओने, अत्यांत भक्तिपुर्वक नमस्कार करूछू, आतियान्त भक्ति पुरवाक्नामस्कार करूछू। आक्षेत्रना रक्षक देवी देवताओनें। आतियान्त भक्ति पुरवाक्ने मस्कार करूछू। जगत भरना संत पुरुसोनु योगवर्ड अने प्रगत नानी पुरुस दादा भगवानु योगवर्ड समस्त विश्वनु कल्यान करो अने कल्यान करवानु निमित बनवाने हम सव महत्मा उने पर हम सक्ति आपो सक्ति आपो शक्ति आपो जगत ना सरवजीवो सूखने सांति ने पॉँ जगत ना सर्वजीवो समाधान ने पामो। जगत कल्यान हो। हे श्री पद्मावती मा। हे श्री चक्रिश्वरी मा। अमें आपने अत्यांत भक्ति पुर्वक नमस्कार करी। अने प्राथना करिये चेके। हम सर्वे महत्मावने मोक्षमारगने लायक अने सहायक संजोगो। प्राथना करिये चेके। प्राथमान भचन काया थी। आ जगत ना कोई पढ़िवने किंचित मात्रपंदुक नताय। तेवी श्यादवाद वाने श्यादवाद वर्तन अने श्यादवाद मनन करवाने परम सक्तियापों। जय सक्तिदार। जय सक्तिदार। जय सक्तिदार। मानस जन में छे त्यार्थी सुख मेणवा प्रहेत्न करेशे। जन में त्यार्थी समझनों थाए। त्यार्थी सुख मेणवा प्रहेत्न करेशे। जन में त्यार्थी सुख मेणवा प्रहेत्न करेशे। जन में त्यार्थी सुख मेणवा प्रहेत्न करेशे। जन में त्यार्थी सुख मेणवा प्रहेत्न करेशे। पता नी समझनननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन शुख मरतू नथी ए मानिविय जीवन नी वास्तविक्ता चे. समझा गें गुजराते हैं? मानिविय जीवन नी वास्तविक्ता आये छे कि प्रयत्न करवा छता सुख मरतू नथी. प्रयत्न बद्याश करें चे एना संजोगों प्रमारें. क्यों? Due to the circumstances. और सफड़ थातू नथी कोई. और सफड नथी थातू एनू कारण इकज छे कि ज्या ज्या प्रयत्न करें चे त्या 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 सुख छे ने माटे सफड थातू नसी. आपने माहिए कि मने मोटे बगे आपने पाय। सेंसिस थी सुख अनुभवा प्रयत्न करें चे त्या पाय। पायाच ग्नानेंद्रियो थी सुख अनुभवा प्रयत्न करें चे बड़ाबची. कि माटे सफड़ करें चे जाएंत्या थी सुख अनुभवा प्रयत्न करें चे झांदन करेंका नाफ अनुभववी थी सुख अनुभवी थी आथी मुने आनन दावे छे इतले प्रूथ आई छे के मारी बिलीप छे माटे मने माती आनंद आवे छे कोन एनो सबाव जो आनंद आपानो हो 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 तो जे साम्णे बदा आवो जो ये माटे एनो सबाव नती तमने जे संगीत गमे छे, तमने जे गीत गमे छे, तमने जे भक्तिपद गमे छे, एनो स्वभाव सुख आपवानो नथी एनो हो है, तो मारी बिलीप में जरूम नथी पर मारी बिलीप छे, माटे मने मा आनन्दावे छे मारी बिलीप नथी, तो आनन्द आवतो नथी, ले प्रस्ण स्वांग नो नथी बिलीप नो छे, से नो छे, मिली फेटले माननी अता, समझें, हवे, आपने सुख जोईए छे, पन सुख क्यारे मरे, कि जे वस्तु माती सुख मिलाओ मात्ता हो, इमा सुख हाऊ जोईए ने, इमारे गरपन नो नो भोग करवो होए, तो मर्चा माती था है, क्या मना था? इमा झे नहीं, तो आन्मा सुख में तम ने के तनो भवह ठासे? मां तो योड बिलीप, तो मर्चा म मिलीफ रापो, क्या मर्चू मीठू छे, मीठू छे, तो मीठू लागे? जहा है चैह जहा है यह तमको संगे शार हो जो हमाँ चैह सेव एनो शबाव कि तो चैह नहीं मात ने तुम्हारी मानने ताओ अचे इंडिवीडिल पाँचे एनो शबाव हो जुए अजिव आजे कोई पुन वेकती सुगर मोड़ा मा मूँख है तो मिठास में उनु बहुत आइकर नहीं , काल कैमान्यता छे कह कैनों सुभाव और सुगर्ण नों सभाव छे के मान्यता छे का सभाव चें एसने संगीत मा सूखा आपा नगौ मात्र तमारी बिलिप छे तो आनंदा छे बिलिप नथी तो आनंदा आतो नथी प्ड़ा हो इसने संगीत मां ती सूख मेरोग्व अमाट्री बिलिप नर्टी पुरूध हातो तो तो आखती जोऊचू एमने गमे छे So I feel happiness, तेथी वह आननदानों भहो छू पर यह वस्तु बदाने गमे छे Once again, it is my own एनो तो सभाव एनो तो सभावज में छे एनो सभाव अथो बदाने मरूज हो जिये जे जुए बदर आनन्द आवाजयो पड़े उचे है इसा इंडिविड्यल ले पहलो काननों आखनों अवे नाखनों तमने जे स्मेल गमेशे बिजान नते गमती once again it is belief एनो सभाव तमने जे खावानों भावे छे बिजान नते बहुतु राइट के रोण? तमने जे खावानू बावेशे ये बिजान नथी बहुत हुँए इट मेंज खावामा सुखापनू सभाव नथी only your सब्जाएशे? तमने जे कपड़ा पेरवा गमेशे and you feel happiness ये बिजान गमता है once again it is तमने जे हावस गमेशे बदान नथी गमता है once again it is तमने जे कार गमेशे बदान नथी गमता है once again it is तमने जे जोब गमेशे बिजान नथी गमता है once again it is तमने लगन करो चो मैरत करो चो this is your belief but not for all once again it is अक्की लाइफ मांच वो बिलीब अच्छे, फैक्त थो छे नहीं नहीं आपने सुख मेड़ा हुँचे परन सुख छे खरू कोई जी के सुख छे खरू को आद दुनिया मां एक परन वस्तु यह भी चे के जैनो स्वभाव सुख आपनो स्वभाव, it is not matter of my belief आद दुनिया मां एक परन वस्तु यह भी चे के जैनो स्वभाव सुख आपनो हुआ सुख होँचे अब आपने सुख सेमा थी जो ही चे बालपन थी अत्यार सुधी आपने सुख मेड़ाव प्रयेक में करे हो लोग की क्वस्तु थी फाई संसी बड़ेक में ने मच है तो पजे मड़े है आखी लाइफ दी मड़े ने मड़े तो यह फेल तो एचिव अवर गोल अपनेस प्रम लास्ट सो मैनी बर्थ बिकोज अप कारण के मारी अगनानता अगनानता ने काई दर वर से फेलता हुचो दर लाइफ हे फेलता हुचो बिकोज जया नतीत या यू मालोचो हमाटे मनेक रियली मड़ता हुचो का के सब्सक्राइब हो जरा हुचो आज यह तमने इए गमें छे तुमने यह द्ने शे गमता हुचो का के तमारी फिलिप छे नहीं यह तो के तो नती किमने पहपनेस अपशो और तो ने जरन देव्ज है लग करो यू यह था जन्व मरंती फेल थे येशे, साचु सूख मेड़ा भामाटे, क्यांकि we don't know the fact कि साचु सूख क्या छे, ये आपने खबर न थी, अनि जे खबर छे ये नी पासे चैने, ये कितला आउतारों थी आपने फेल जी येशे, समझाएशे, तो प्रस्ना ये थाई छे, साचु सूख real happiness क्या छे, सूख बाहर न थी, सूख अंदर छे, अनि सूख आत्मा में छे, ये नो नेचर छे, सुचे, पर आपने एनने ओलगता न थी, एना स्वगावने ओलगता न थी, एतले, एनी हाजरी मा, with this help of five senses, and with our brain, आपने ज्या अरोप करिये छे, त्या अपने शुख भासे छे, पर छे, ने, शुख छे अंदर, पर आरोप क्या करिये छे, शुख मारी आत्मा में शे, पर आरोप क्या करोचू, मोबैल मा सुख छे, शुख मारी अंदर शे, आरोप क्या करोचू, गर मा सुख छे, शुक अंदर चे आरप्या करूछू कार्मा सुक छे इतले आने ग्नानी में रॉंग बिलीब अथवा तो अग्नान करूँ शुक करूँ अग्नान ती अनाधी अवतारोती भटकिये चे जनम्मरणना चक्करमा अग्नान थे तो आत्मानों स्वभाव सुक वाड़ों से इपला अप्रे पूर करिये पसी भगवानी व्यक्या हूँ पसी आत्मानों स्वभाव सुक वाड़ों से कारण के जो आत्मा ना होए तो आज जगत नी मान्यता वाड़ों सुक पन तम्य अनुभवी सको नहीं बर दोला कशाते हैं तीजोर caution मानाव मुझाक, तीजोर दोला कशाते हैं худгорिकों मीटें खेंए नबर फ्रोपरेन दोबेन पड़ मेरे Lisa और ने्ट에S पनोन trabalhे, ओसे हमोती ठोसे आतुन परान भी revisit, भी आत्मा शोन चातुन होता क्या एक है जें रहें प्रस्ट प्रस्न तिजोरिने आननता नाथी आपने आननता शे है मैं आत्मा छे अगनांता छे माते बिलिप बार छे अगन छे तो बिलिप अंदर है न वन साचुकमाल से लुग और चे अघ्जाग पर अगनानी तो सु ك बार देखा छे आप हावी साहिसे लुगी भट किया करों तु राग नर्य rat Karn Ain dhweshti सुख है आतम मानों स्वभा उचे एनी साभी थी तब ने आ दुनिया नी कोई पुर वस्तु मां सुख लागे छे ये ना हो तो ते ना लागे मानस मरी जाए पर चिने एक लाक डॉर्णों चेक आपो तो सुख लागे एक लोग गोल्ड आपो तो सुख लागे क्या बोडी तो ये ना हो तो तेपन अमभवी ने सेंटर पाइंट सुख लागे क्यों पाचू बियांड बोडी एन बियांड सेंसिस अमे रहे टर रोग ले मूर सुख ये आतमा मां चे जन्या सरीर आ इंद्रियों साथे डायरेक्ट सबन ना थी एनों सबाव सुख वारो छे पर अन्यां ये ना थी कारती राग द्वेश करी कर्मबांदी ना जरम बरण ना चकर मां बठकी है अि ये शूख आतमा नो सभाव से सुख वाव स्टू ए पर्मेनेंट बस तूशे तमने सूख अलग माती लागे हैं नियाँ अलग लागें बद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् कि अनि अलग लग लागे चे दरेक निए इंडिविडियल पिलेप चे पर आत्मा बद्धानों के वो चे एक सर्खोष्ट है एक सर्खोष्ट है एमा बिलीप नथी एफैट चे अवे आपने भगवान नी रेफिनेशन आती है पला आत्मा मी वाद कर ने अपला भगवान पश्चे आपने आपने आगर जाई आड़क। अर्टों सम्धेही क्योंने क्या सुख आत्मा माची एनों सभाव छे एन्ने मेडवान थीनों नीचर छे ओके अवे आपने भगवान जेने सब्तम अपने भगवान ने गॉड ने गॉड एकले पर्मेने ये टेमपर हो लेग अरणती पर छे औन पर्मेनेन छे आड़ेफीनेशन फगोर छे के विछे औने अड़ेफिनेशन कोई पन टाईटल वारी वेक्तिन लागू पड़े ना पड़े ये कोने लागू पड़े आत्मा ने आत्मा अनामी छे अरूपी छे जन्ममरंती पर छे अने पर्मेनेंट छे अविनासी क्यों छे अविनासी एटले आँ भगवान सब्द बुलिये तरह आपने ख्याला हो जे के भगवान is not a name of person it is a name of soul अने soul ए बद्धा जीवों माँ एक्वलंट छे सर्को छे एमा डिस्टन नाती एले भगवान नी व्याक्यामा आत्माने भगवान के भाए तो के भाए शरीर ने भगवान नाती भाए कोई नूपन हो तो पावर अनूबव चो तो पर पावर ने तो नूबव नती ने पावर ने पावर देखा तो ने पम बिली पावर ने करो चो तो पावर देखा तो नती पावर न अनूबव नती पन छे ता आवर ने पावर चेल नेमा पन डाउट पन नसी ते देखा तो नती अनूबव पन नती पन डाउट पन राइट के रोंग से पावर नावत पंखो ना च आत्मा ना हो तो विचार ना आवे, आवे, आत्मा ना हो तो बुलाई नहीं, आत्मा ना हो तो क्रिया थाए, आमा जेम संका नकी, येम आमा पर संका होई जोई है, कारण के स्वास अलहिये चे, विचार करिये चे, पूरिये चे, क्रिया करिये चे, ने नी हजरी वगर थाई स सब्सक्राइब और को सद हो हाँ जब मैं अध्यूंस Champa नहों जोशक सब्सक्राइब अध्यूंतलि पूरा मैं शल्रों कटा सब्सक्राइब आत्माना हो तोनालिवाएं तम्हे विछार करूँ अत्माना हो तोतो तो इसलिए आत्मा चे एनू लॉजिकल प्रूफ, थियोरिटिकल नहीं लॉजिकल, कि कोई थिंकर पीपल पर तमारी बातने एक्सेप्ट करें, लॉजिकल, मैंने यहाँ सर्शन शुरू किया, तो मेरा टाइटल था, मेरा टाइटल था, प्रिचियोल साइंस, क्या टाइटल and spiritual science is on a base of law of nature, law of nature, not law of religion, law of nature, law of nature is not law of God, but slowly slowly, आपको समझ में आजाएगा, who is God and who is nature, slowly slowly, okay, no problem, it's okay, on a beginning, every one day, लोग जो समझते हैं, के गौरी यह, दुनिया बगवान चलाते हैं, बगवान ने बनाई हैं, और यही हमारी एक धर्मिक परंपरा रही है, हमारे धर्मगुरु कहें यहां सास्त्र कहें, वो यही हमको बताते हैं, सिखाते हैं, तो इसलिए हम इसको भी भी करते हैं, मासुप पिफल दे भी लिए, okay, बड़ अमको आज, मैंने कहाने, spiritual size, I want to know the fact, not fiction, or not viewpoint, it's a universal truth, होना चाहिए, क्या होना चाहिए, and it's a logic, not random, my viewpoint, not that way, okay, तो कहने का मतलब यह है, कि हम अपने जीवन में, जब से पैदा हुए हैं, और जब से हमारे पास सोच आई, तब से हर इंसान, हर जीव, सुख प्राप्त करने का प्रयास करते हैं, by his own way, his own thinking, और अपनी परिस्टियों के मताबिक, बराबर हैं, और सुख प्राप्त करने का प्रयास करते करते भी, वो कभी नहीं कहता है कि मेरे को सुख मिल गया, ऐसा कभी बोलता है, नहीं है, they try, try and try, प्रयास करते रहते हैं, still last moment, रहर वेक्ती प्रयास करते हैं, सुख पाने के लिए, correct? मगर कुछ यही नहीं कहता है कि now, I am happy, I don't want more happiness, because I am enough happiness, ऐसा क्यों बोलते हैं? everyone they try, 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 but nobody's success, nobody's success, जीवन के अंतिम समय तक वो प्रयास ही करते रहते हैं, क्यों ऐसा है, क्यों कोई ऐसा नहीं कहता है कि मैं सुखी हो गया, now I don't want to try, अभी मेरे को प्रयास करने की जरूरत नहीं है, मेरे को जो पाना था मेरे को मिल गया, ऐसा कोई कहता है, हर विक्ती प्रयास करती है, चाहे नहीं सुश्यल होए, रिलिजियस होए, जो भी हैता है, सब लोग प्रयास करते हैं, मगर कोई नहीं कहता है कि मैं सफल हो गया, मैं सक्सेस हो गया, वो नहीं कहते हैं, ऐसा क्यों है, किसी को सफलता नहीं मिली है, ऐसा क्यों है, In our society, I am not talking about the one or two person, I am talking about the whole society. हर वेक्ती प्रैस्तों करती है, उनकी सोच के मताबिद, उनके संजोग के मताबिद, राइट? अकर कोई यही नहीं कहता है कि मैं सक्सेस हो गया, छोटे-छोटे जोन में सक्सेस हो सकता है, not completely, राइट? कोई कहता है मेरे को दॉक्टर बन आए, वो दॉक्टर बन गया, तो सक्सेस हो गया, मगर वो इसा नहीं कहता है कि मेरे को पर्मेनेंट हैपिनेस मिल गई, गुलता है, कोई बिजनेस्मेने सक्सेस हो गया, तो पैसा मिल गया, मगर यह नहीं कहेंगा कि मेरे को पर्मेनेंट आपकी है, सुख पाने के लिए, I am not complete at that time, right, तो प्रस्ना ये, हर वक्ति प्रयास करने के बाद, हमारे समाज में कोई वक्ति ऐसा example क्यों नहीं है, कि वो कहता है कि now I am completely, I am happy, with all aspects, all viewpoints, I am happy, now I don't require the happiness, I don't want to effort, मेरे को प्रयास करना भी नहीं है, क्योंकि मिल गया, जो मेरे को प तो अभी प्रयास की जरूरत नहीं है, ऐसा मिलता है, ऐसा मिलता है, कोई स्कूल और कॉलेज होती है, स्कूल या कॉलेज, उसमें 100% result fail होता है, वहां हम admission लेंगे, और समाज में क्या करते है, समाज में क्या करते है, जिस फिड में लोग fail हुआ है, उसमें हमें admission लेते है, भी follow, the same tradition, right or wrong, लोग कहते हैं कि भी, मैं 80, 90, 100 हो गया है, still I am not success, through this procedure, ऐसे example हमारे समगे, millions and billions, right, still we follow the same tradition, to actually the goal of happiness, वही प्रहाईस करते हैं सुखपाने के लिए, तो सही प्रहास करते हैं, सही प्रहास करते हैं, सही प्रहास करते हैं, वही धीरे ते समझाता हैं, पहले समझ बताना जीए कि, बेर I am wrong, फिर right चाहिए, ने, जब right को, wrong को ही right मानोंगे, तो फिर right की value ने रहेगी ने, पहले wrong को तो समझ बताने कि, ये wrong हैं, मतलब, मान्यता के आजार से वह सही नहीं है, तो पहले हमको समझ ना परेगा, जैसे हम सुख की अनुभूती five senses से करते हैं, बराबर है, one, two, three, four and five, skin, ये five senses से हम सुख की अनुभूती life में करते हैं, बराबर है, इस ओके, तो हमको जो सुनना पसंद है, कोई सौंग पसंद है, कोई भक्ती गीत पसंद है, तो हम सुनेंगे, तो हमको आनंद आएगा, right, मगर वो भक्ती गीत, वो संगीत, सब को आनंद देता है, तो कोई भी सौंग ऐसा नहीं है, जिसके अंदर सुन के सबको आनंद आएगा, ऐसा कोई सुन नहीं है, सबकी individual belief, जो Christian को पसंद है, वो आपको पसंद नहीं है, आपको पसंद है, वो उनको पसंद नहीं है, मुसल्मान को पसंद हूँ आपको पसंद हूँ आपको पसंद हूँ उलको पसंद नहीं है It's a belief मेरे को belief की बात नहीं समझानी है और नहीं समझनी है Universal Truth Happiness is Where वो समझना है अगर तो पहले वो समझो कि कहा नहीं है फिर कहा यह वो पता होंगा मगर अभी तक तो जो नहीं था वहाँ हम मानते थे कह बसे पहले रॉंग बिलिप को तो निकालना पड़ेगा बात में राइट बिलिप मिलेगी ने तो पहले कान को जो पसंद है वो हमारी बिलिप है Only individual belief It is उनिवर्सल टूथ फिर मेरे आखों को देखके आनन्द आता है कोई भी चीज को देखके मेरे को आनन्द आता है वो युनिवर्सल टूथ है मेरे बिलिप है हमको हमको पहले समदना है कि हम जिसमें सुक मानते है थ्रू इयर थ्रू आई वो युनिवर्सल टूथ है कि my individual belief तो इंडिलो बिलीप ए मतलब उनिवर्सल टूथ में अग्ट नहीं है अल्ली माई बिलीप तो हमको बिलीप से उपर जाना है युनिवर्सल टूथ में मगर फहले बिलीप को समझ जा पड़ेगा नहीं कि बिलीप इस बाइ इंडिविडियल मैंटर युनिवर्सल टूथ यह समझ में आएगा बाद में बियूर्ण जाएंगे तो आखों की बात आई वो भी बिलीप आ गई अभी नाख की बात करेंगे तो स्मैल स्मैल के अंदर हम कहें एग्जाम्पल के रुख में स्प्रे कहेंगे तो आपको जो स्प्रे पसंद है वो आपको पसंद नहीं आपको पसंद है उनको पसंद नहीं वो भी क्या हो गया इंडिविडियल बिलीफ हो गई और युनिवर्सल टूथ नहीं है पिर खाना खाते हैं हमको जो खाना खाने के बाद आनन्द आता है उस खाने के अंदर सब को आनन्द देने की एक्समता है क्या इंडिविडल भी लेको वही तो मैं करता हूँ मेरा टेस्ट रेत तो मेरे को आनन्द आता है it is not come out from the material अगर खाने में से आनन्द आता है तो सब को मिलना ही चाहिए इस नौट रिक्वाइब माई बिलिप मगर ऐसा नहीं है कोई भी चीज की बाट करो दुनिया में ऐसी कोई भी खाने की चीज नहीं है जो सब को आनन्द देता है मगर मेरी जो मान्यता है वो चीज मिलेगी तो मेरे को आनन्द होगा मगर वो नहीं मिलेगी तो नहीं होगा Still it is a individual belief Right फिर हम जो कपड़ा पेहनते हैं तो हमको आनन्द आता है मगर वो कपड़े दुसरे को पेहनाओंगे तो इस निदिविडियल हमको जो मकान में से आनन्द आता है वो सबको पसंद individual belief हमको जो कार में आनन्द आता है वो individual belief है सबको तो मेरा प्रस्न ये है really speaking वास्तों में सच्चा सु कहा है beyond belief beyond belief बियांड बिलिप का मतलब होता है जैसे सुगर होता है सुगर सबको सुगर में दे दूगा चमची चमची और वो खाएगा तो सबका टेस्ट इकवर होगा कि अलग अलग होगा सुगर का जो सबाव आपको मिठास देना है वो तो common है ने because ये सुगर का सबाव है आपकी बिलिप नहीं है सुगर का तो इसमें आपकी बिलिप की जरूरत आपके बिलिप की जरूरत नहीं है ऐसे दुनिया में कोई चीज यह सी है जिसका स्वबाव सुख देना है without my belief बिलिप का तो मैंने example दे दिया आपको मैं अभी बिलिप की बात करता है नहीं हो now we are going beyond अभी उससे हम आगे जाना चाहते तो क्या दुनिया में ऐसे कोई चीज है जिनका स्वबाव ही सुख देना है like a sweet हमारी बिलिप है या नहीं है कोई फरक नहीं होगा क्योंकि तो उनका स्वबाव है ऐसे कोई चीज है तो सबसे बड़ी बात यह है सुख आत्मा का स्वभाव है किसका स्वभाव है नेचर ओप सोल इज़ हैपीनेस आत्मा का स्वभाव ही सुख है क्या है स्वभाव नेचर उसको सुख की जरूरत नहीं है उनका खुद का स्वभाव है मगर क्योंकि हमको इस सुख का अनुभव नहीं होता है क्योंकि हम न तो आत्मा को बिलिव करते हैं और नहीं आत्मा को हमने रियलाइज किया है अगर बिलिव करते हैं तो रियालाइज नहीं किया है Only we have a knowledge about I am a soul without experience Correct और इसी लिए उसमें सुख होने के नाते भी हमको अनुबव मेरे याता है क्योंकि हमने अनुबव किया नहीं है वह वान ओलेज थ्रू अवर गुरू और थ्रू अवर स्क्रिप्चर हमने किताबों में से या धर्मगुरू के पास से जाना है कि मैं आत्मा हूं मगब मेरा खुद का अनुबव नहीं है और नहीं है इसलिए आत्मा का स्वभाव का भी अनुभाव मेरे को होता नहीं है होते हुए भी आत्मा में तो सुख का अनुभाव है उनका सभाव है मगर मेरे को आत्मा का अनुभाव नहीं है इसलिए आत्मा का सुख का भी अनुभाव क्यों नहीं है जब आत्मा का सभाव ही सुख वाला है और आत्मा मेरे अंदर है फिर भी मेरे को अनुभव क्यों नहीं है क्यों कि मेरी सुक की मान्यता with these five senses आउटसाइड है सुक अंदर है मगर बिलिप कहा है बाहर है तो फिर आत्मा का अनुभव होगा फिर आत्मा का अनुभव होगा जब सुक की बिली भी बहार है अनुभुती भी बहार है तो पिर आत्मा की सुक का अंबो होगा नहीं होगा अगर आत्मा में सुक है ऐसा हमको स्विकारने से पहले हमारी गुद्धी कहती है कि आत्मा का अस्तित्व है या नहीं है किताबों में लिखा है धर्मगुरों ने कहा है मगर मेरा खुद का अनुभव नहीं है तो मैं उनको कैसे स्विकार हो दाउट तो होता है ने बहले हम उसको mentally accept करते है क्यों कि अनुभव नहीं है तो डाउट तो रहेगा ने तो आत्मा है ऐसा लॉजिकली अब कैसे एक्स्पेशन कर सकते है अकर वो निकल गा तो स्वास नहीं लेगा बोडी रहेगे बोडी तो रहेगी ने वही तो मैं कहता हूँ तो बोडी सोल नहीं है तो सोल बोडी से क्या है अला यह है तो यह प्रूफ हुआ रहे हैं कि सोल है लॉजिकली मुई देखा नहीं है मगर लॉजिकली लगता है नहीं हमारे गुद्धिय एक्सप परती है कि अंदर सोल है, तब ही मैं ब्रिट लेता हूँ, अगर यह नहीं होगा तो, मैं सोचता हूँ, मैं बोलता हूँ मैं कोई क्रिया करता हूँ आत्मा नहीं है तो क्रिया कर सकते है बोड़ी तो इसे साबित होता है कि आत्मा है तभी ये बोड़ी की वैल्यू है मगर पूरी लाइफ हम आत्मा की वैल्यू नहीं करते है बोड़ी की करते है हमारी अगनानता है यह हमारी है और निकालने का क्या है अगनानताँ है तो निकालना अगनान है निकालना क्या है अगनान को निकालना है कि हम सरीर है के आत्मा है यह सरीर का अस्थित्व आत्मा के आधार से है या आत्मा का अस्थित्व सरीर के आधार से है किसका है आत्मा के कारण शरीद है तो really speaking वास्तो में by fact हम शरीर है या आत्मा है आत्मा है और जीते हैं whole life किसे जीते हैं मैं शरीर हूँ मैं सोचता हूँ मैं बोलता हूँ मैं क्रिया करता हूँ ये मेरा है ये तेरा है ये सब आत्मा का सुभाव है या प्रकृति का और प्रकृति के सुभाव को ही मैं मेरा सुभाव मानता हूँ प्रकृति के सुभाव को ही मेरा सुभाव मानता हूँ समझा है बस वही अग्यान है तो इसलिए आत्मा जो है आत्मा में सुख का सभाव है वो तो प्रूव होता है अगर आत्मा में सुख का सभाव नहीं होता है तो हमको मोबाइल में से सुख ने लगेगा मोबाइल में से सुख अनुबव करने के लिए आत्मा की हज्य चाहिए और अग्नानता चाहिए मेरी अगनानता है कि मोबाइल में सुख है वो मेरी बिलिफ है और मोबाइल मिलेगा तो मेरे को सुख अनुभव होगा क्योंकि रूट सोल है क्या है अगर सोल नहीं है तो अगनानता भी नहीं है तो उसमें भी सुख नहीं मिलेगा यानि अगनान शुक के लिए भी आत्मा की प्रेजन जरूरी है अगनान ताका सुक को अभव करने के लिए भी आत्मा की जरूरत है तो कहने का मड़लब यह है कि हम अपने जीवन के अंदर हम अपने जीवन के अंदर अभी तक हमने वास्तविक्ता या फैक्ट या उनिवर्सल टूज जानने की पोसिज नहीं किया है वहां तक हमारे पास व्यूपॉइंट वाला सांप्रजाइक या धार्मिक ज्यान या पुन्य का ज्यान पापों से बचने का ज्यान हमारे पास हो सकता है अग्णान पास अलग अलग प्रकार का है इसलिए वह उनिवर्सल नहीं है और नहीं है इसलिए हमारे पास हर समय अग्णान ताही रहेगी व्यूपॉइंट का मतलब अग्णान मकर यह सनातन सत्य नहीं है तो इसलिए मैं आत्मा हूं आत्मा का स्वभाव ही सुख है और वही सुख का जब अनुभव हो जाता है तो आज व्यक्ति को सुख पाने का प्रयास करने की जरूरत नहीं है यह सुरू अगर उनका अनुभव हो गया तो उनका अनुभव ही सास्वत सुख है अगर वो मिल गया तो और कोई सुख की आवश्यक्ता नहीं है अगर वो नहीं पाया तो हर जनम मरण में वही सुख पाने के लिए हमको भटकना परेगा और कोई सुख के साथ हमारा और कोई सुख की आवश्यक्ता नहीं है करेकर गरिए बीकिश्यक्ता सब्सक्राइब अगूर करना, सभी देवी देवता को उनका मान रखना तो इसा है लिखाए नहीं है क्वेस्टा झाए तो नहीं है तो और कहां है स्क्रिप्चर के लिखाए जिसलिए मैं ने वही कहना चाहा को पहले भी कहा हुआ आपको के हर स्क्रिप्चर के अंदर जो लिखा हुआ है इसको गुर। और उनके एक्पेंट के आधार से हम सास्त्र को बिलिव करते हैं। उनकी द्रश्टी से। पर हम खुद भी पड़ते हैं। आप पड़ोंगे मगर आपके पाद द्रश्टी नहीं है। द्रिष्टी पाद पॉल्गे द्रिष्टी नहीं है। मेंगर दृस्टी कहां से लाओंगे դो आज जितने भी भारत वरस के अंदर जितने भी धर्मा है तिपरिंड diferन है उके गौर भी अलग है। गुरु भी अलग है एक ही धर्म के अंदर एक ही भगवान के टाइटल के नीश्जिय है बहुत सारे पंग है और और सभी पंथों की माननेता अलग-अलग है, गौर एक है, भगवान एक है, मगर भगवान के जो पंथ है, भगवान को मानने वाले पंथ, वो अलग-अलग है, और सब की अलग-अलग राय है, एक्स्प्लेशन इस डिप्रन, क्या पता है, एक्स्प्लेशन इस डिप्रन, आप right and who is wrong right or wrong I'm not in a puzzle I know I know what I have to believe what I believe in like maybe my my mind is straight what I believe in like I'm not confused basically so I'm not like what the other people may be in the world because the real reason for that I believe is because I have attained true guru that gives me the right knowledge but here this explanation can be said a equal so it is a viewpoint of individual the age which the guru thinks he says I believe 100% they say I believe 100% they also say I believe 100% I believe 100% everybody is different, scripture and guru is different it's a viewpoint वो तुम्हें पहले कहा मैंने व्यूपॉइंट के आध्यार सही है वो पहले भी मैंने कहा कि नहीं हर व्यक्ति अपने व्यूपॉइंट से सही है यह बढ़ाएं बढ़ाएं प्रच अपने कि यह थैस भी आध्यार कि आध्यार आत शक्राइस आध्यार कुछड़ आध्यार यह थांने मैंने कहा है once again, you accept, has per your understanding and abilities, correct? Yes or no? मैं आपको एक social example जेते हूँ, social, जो आप इसको समझ सके इसलिये हूँ कहीं लोग कहते हैं कि स्वामी जी, हम सास्तरों को क्यो नहीं समझ सकते हैं, क्यो नहीं पढ़ सकते हैं और उनका right meaning कुर क्यो नहीं समझ सकते हैं, we are intelligent person, we are educated person तो मैंने simple कहा कि हम अपने जीवन के अंदर, हम अपने जीवन के अंदर, पचीछ साल या पचास साल, हस्पन और वाइब साथ में रहते हैं, मकर एक दूसरा को नहीं पैचान सकते हैं, yes or no? मैं अपनी level of understanding की बात करता हूँ, don't tell about the God or the person, मैं individual understanding की capacity की बात करता हूँ, कि हमारी capacity कितनी है, we know that, इतने साल साथ में रहने के बाद भी एक बिश्र को 100% पैचान सकते हैं, factly, ऐसा हम दावा नहीं कर सकते हैं, in a relative terms, तो हम God and Gurus, उन्हें जो कहा है, वो हमारे उसी सोच के लेवल से कैसे समझ सकते हैं, वो तो विश्वास ही रखना पड़ेगा, तो वो तो सभी पक पास है, वो जो उसमें, when it comes to religion, it's very important that you have faith, which is विश्वास, to attain whatever you want to attain at the end of your life, because अगर विश्वास नहीं तो तुम कुछ भी बलीव नहीं कर सरबंगे, even the things you're saying, like if we don't have a विश्वास, then we won't be able to believe it either, you know, So, वो तो वो तो फैट्टी है, कि विश्वास नहीं हो, तो वुछ भी नहीं believe करेंगे, right? तो इसलिए मैंने कहान है, कि हमारा जो विश्वास है, तभी हर व्यत्ति अपने अपने गुरु, भगवान, शास्त्र को, रिजियोर्स को follow करते है, कि इसलिए बिश्वास तो पर कोमा ना गया, विउपॉइंट आ गया, सबका अलगा, right? क्या आ गया तो? यहाँ युणिवर्सल टूथ निकलता नहीं, मेरा केरने का मतलब यह है, आपकी हर explanation वो viewpoint हो जाती है, और वो viewpoint तो है, उसमें कोई question ही नहीं है, मगर यही तो बात है, वो individual truth है, वो universal नहीं है, जैसे मैंने अभी आत्मा की बात कहा, पहले आपने भगवान कहा, और भगवान की मने डेफिसम दिया, कि बगवान किसको कहते है, अनामी, अरूपी, जन्ममरण से पर और पर्मेनिट होना चाहिए, तो यह viewpoint हुआ, यह viewpoint हुआ, यह viewpoint हुआ, तो यह viewpoint हुआ, यह viewpoint हुआ, कि मैं कहुआ, राम बगवान को गववान ओग्वान माविलिय वूब्र ऑपुण हुआ? यह अंग यह आए नेधा नासा पीवत स्वेसी अगर वियुपीन कि MIy Zhuang मनता हूं एक केंगा में राम को भॉछन मनता हूं मनता हूं, मोनता हूं मोनता हूं तो हूं केंगा में सीव को मनता हूं, गैरद किया को मनता हूं , मतलग क्या होगा एक निवर्सल तो वो तो सब के पास है, उसमें कहा क्रिस्टन है, मैं आपको युनिवर्सल टूथ में ले जाना चाहता हूँ, जो सब के लिए, इसलिए भगवान की वैक्षिया मैंने क्या कहा है, God is your soul, और soul क्यों गौर है, क्यों बगवान की डेपिनेशन है, बगवान अनामी है, अरूप जन्म मरण से पार है, और सास्वत है, यह कांपे लिखा है कि बगवान इस नीराकर, कौन से सस्त्र में लिखा है, कि बगवान क्या कोई स्वरूपी नहीं है, मितलब आपने ना वेदान पड़ा है, ना गीता पड़ा है, सभी में यही लिखा है, इसलिए मैं पूछ टीए ह कि बगवान शाकार है, यहां कि बगवान शाकार है, यहां कि बगवान के बारे में लिखा है, वो अभिनासी है, अरुपी है, वो तो आत्मा के बारे में लिखा है, ना बगवान के बारे में कांपे लिखा है, तो वही बात हुए नहीं है, हम बगवान को कहेंगे परमेंट वेक्ति को टेंपररी एक सब्सक्राइब कर दिया तो फिर कहां गए भगवान के डेफिनेशियों यह सोल में आई पहले तो अमने अग्जान से माना कि वेक्ति गॉल फिर में डेफिन दिया कि भगवान परमेंट टेंपररी है तो बना परमेंट मतलब उसको लागू नहीं तो भगवान आकार नहीं हे निराकार है अपने कहा के भगवान बगवत क Krishnah में बोली और अपने अपने एक्जांपल कि तो महीं बात करता हूँ आप ऑपई था क्यों वहीं बात करता हूँ आपकोई थेसकता है इसा फोद्शन सथेंगा वन्य, यह कहता नों है वहीं अए क्रिश्ण ने भी बोला राम ने भी बोला सुमिना ने भी बोला और दूसरा लिखा भी उसमें ने सब का साथ से लिखा हुआ है फर गेट इसा बोल सकते हैं कि जो मावियू ने तो बोला है वो बूल गलत है कि आगे अध्यात्म के मार्ग में आगे जाने के लिए चाहे आज चाहे कल चाहे परसन आगे जाने के लिए जो है उसको फोलो करने के के लिए ज्यादा समझने की जरूरत नहीं आगे जाने के लिए सनात्म सत्य समझना पड़ेगा जो यूनिवर्सल टूथ है क्या है जो ब्यॉड रिलेटिव टूथ है ब्यॉड ब्यूपॉइंट है अगे जाने के लिए पुश्च नहीं कि बगवान नामी होते अनामी होते उसमें उतर नहीं मिला आपको यह जाने मिला आपको आपको मालूंगा इस उक्राइब गवान की डेफिनेशन दिया था पहले ब्हान की बहान का नाम दिया जो भी मानते है इस उक्राइब उतर वॉटे बेदे कि लिए और कि वृट यह जह बिर गवान की दिया उफिर बगवान के नाम दिया करे में बगवान मानती हूँ, उनोंने पिर गाहा क्या है जिका बगवान मैंता हूँ कोई कोई बात में तो भगवान की टेफिनिशन क्या है हम किसको भगवान रियल स्पेकिग मानेंगे जो सब्सक्राइब कि भगवान का तो रूपी है तो मिनाच नहीं हो तुम कर दो कि कहने का मतब आपके पास रामा प्रस्ना की बोड़ी अभी है यह जो अपने दाम में वेकुंद दाम में हमेशा गया थे तो यह जो फेक्ट है क्योंकि आपको उसको ज्यान वेडियों इसे आप ऐसे बहोते हैं पर फेक्ट है यह हमाही श्रास्ता मोल रहे है श्रिमत भागवतन नर्शीन देवकात्रा नाम है जो आप महावीर बगवानू आपने प्लेस की बात करते हूं या परसं की बात करते हूं जो भी हुमन बिंग जब वो दे वेंड़ा करते हूं इस नाम में जाते हूं हमारी डेफिनेस अलब ही भगवान के नाम पर चल रहे हैं प्लेस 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 के नाम पर चल रहे हैं जब भगवान निवास करते तो इस भी वोह की अपास्माहिन वर्भाइच पषया हुन दी तुछ किया ह Works तो करे च्रेश्च में लागया नहीं है कि जो आपने रुपलिट किया तो करिष्ण बगवान को भी अर्जुन को कहते के अर्जुन तुमारे भी अनेक अवतार हो चुके हैं, मेरे भी अनवक अवतार हो चुके हैं, तो इस नोटा अल्टिमेट बर्थ अप लॉड कृष्णा, और हमारे भी एक मिनेट, और हमारे भी बहुत सारे बर्थ हो चुके हैं, कि अगा है और कोई भी आड़ बर्व रुका है, तो दर इस नो डिफरेंगे बिवेडर्व बर्वान की बर्थ हमारे बर्थ में रिशा थे हैं में अख मोड यहां है, मटने कर्मों के बंदण से खेकी है में किसी को मानों के दोष्नी अगर में किसी को मालागी ऐसे तुछ मैं और घ्वा सुनूगा भात मैं कहूंंगा में मैं दोष्नी जुक्त कि मैं जोबगे दूटीफा depths डेवट करे चाहरा मेरी हर बात डेघवर। तुटूट 누 नहीं होता है। यह बिलिभ इन न अंधर पर सन्ने बिलिभ इन चाहरा मज़गा जाबन रहिग दिदेमुर्ट आपक यह बिखटकों समझें। इज़ कोष्टना किए मेंन मगर universal truth में view point नहीं होता है जरू accept it or not अड़वाद option नहीं होता है क्या नहीं होता है option नहीं होता है तो इसलिए सबसे पहली बात है कि भगवान वो सास्वत होते हैं क्या होते हैं सास्वत और वो body के form में नहीं होते मगर body के अंदर present होते हैं आप सुनते जाएं, ओके मैं आपको कहूंगा कि प्रस्न करना हूं, इसमें नहीं, ओके, तो भगवान जो है, वो सोल है, वो सब के अंदर है, वो इकल फॉर्म में है, एकल पावर में है, और एकल पॉलिटी में, सभी के अंदर, all creatures के अंदर है, क्या है, सभी जीवों के अंद तो सभी की यह की मकसट है मेले को मुक्त हो आधमा को So our real identity is not body, it's the Soul. और जो Soul है, Each and Every Soul, They have infinite all kinds of powers, They have a Chhetan, They have a permanent, And the Soul, they have a no birth. The Soul have no birth ? No birth. The Soul is no birth. It's okay, दिनेए धिर दीए, बजीए, आगे पोलने तो बिलको. तो कहने का मटब होता है body को जनम्मरण होता है soul का जनम्मरण नहीं होता है no beginning, no end so the soul is permanent but soul के आधार से rebirth है मगर soul का rebirth नहीं है, आधार because एक चीद permanent है इसके आधार से हर आधार में कर्मों के वस उनको body मिलती है, to suffering your previous birth cause, पिछले आधार के कर्मों को भुगतान के लिए कुद्रत हमको different kind of body देती है, चाई human चाई animal, चाई God and Goddess चाई आप नर्गतिक हो, सबकी body कुद्रत देती है, क्योंकि आपको कर्म का फल की भुगतान के लिए होता है, तो ये body जो है और soul है, वो क्या है difference है, मगर चाई तक soul होती हुए भी मैं body को ही believe करता हूँ body के आधार से ही जीता हूँ मेरी द्रश्टी में body को कैसे सुप्राप्त होवे, body को कैसे संतोस होवे, इसी प्रकार से जीऊंगा तो राग द्वेस होना संभव है और इसी लिए जनम्बर होना संभव है फिर मैं किसको believe करता हूँ ये धार्मिक बात है, ये spiritual बात नहीं है धार्मिक है spiritual बात नहीं है मैं अपनी घल्तियों को confess भी करूँगा बगवान के सामने, माफ़े भी मागूँगा सक्ते भी मागूँगा ये क्या है, ये bodily process है फिजिकली process है पापों से बचने के लिए और पुन्य उपाजन करने के लिए हमारी सर्वक्रिया है ये परमात्मा आत्मा की अनुजूति के लिए ये प्रक्रिया नहीं है मगर पुन्य प्राप्त करने के लिए और इसलिए सब की क्या है अलाग अलाग है, आप समझें सब की अलाग अलाग है, सब भी धर्मों की अलाग अलाग है तो कहने का मतलब जो भी वेक्ति आज ultimate truth प्राप्र करना चाहते है इनको पहले soul जो है, वो soul को समझना पड़ेगा, soul के चेतन है, वो समझना पड़ेगा और soul के पास ही ultimate power है all kind of, यह समझना पड़ेगा तभी उसके vision में soul की value रहेगे अगर soul नहीं है, तो life भी नहीं है है? अगर soul नहीं है तो life है? नहीं है मेरे को आज soul है, और body है तब मैं कहूंगा, राम भगवाने, प्रश्णा भगवाने मावी भगवाने, स्रीव भगवाने स्वामी रण भगवाने, वे को तो body soul को तो belief नहीं है soul को belief नहीं है मैं वही कहता हूँ फिर अब बेन आगे बोल दिया कि सरीर क्यों मिलता है, वो मेने explain कर दिया सरीर कर्मों की भुकतान का साधन है और कर्मों के फलके हिशाब से मिलता है इस इस नौट अवर करन बस चॉइस और भुकतान के लिए मिलता है तो कर्म यह वहां तक ही और रहेगा कर्म खतम हो जाएगा, इसको जला दिया जाएगा पर जैसे आप कहले हिएगी हमारी चॉइस नहीं है तो और कि इस बोडी में है अगर मैं बमान राम की कुछा करती मों बमान का में बमान राम का बैको इदाना के नहीं हो तो जाएगा है मैं आप जोंदी तो फिट बार दुल्ट में जो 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 how अपने जो एकस्प्लें किया है वो हर धर्म के अंदर लिखा हुआ है अपने ब्यूपॉइंट से हर धर्म की बाद करता हुआ है अफ्यूजर गिया अप समंच जान बें इसका म特व हुआ है सभका our ultimate mot orient Allah अपने प्रकार का हो सकता है अ अलग अलग प्रकार का हो सकता है ल versus और यह व्यूपॉइंट हो गया है जब आपने प्लेस बताया तो व्यूपॉइंट हो गया क्या आपको बुलना पड़ता है मैं यह इसका आपने जो फेट प्रस वर्ड यूज किया वो हर दर्म वाले विप्ति को हो सकता है यह इसका आपके पास पॉइंट है तब यूनिवर्सल टूथ नहीं है पिर आप धर्म में कहो भगवान में कहो रिच्वेल्स में कहो मगर आपके बात में व्यूपॉइंट है तो व्यूपॉइंट ही है आपका अपके बात में देड़े समझ में आ जाएगा ने आपने जो बात आपके लेवल से एक्सपेंड किया तो मेरे पास तो यह नासा और इसरो के साइंटिस्ट आते है तो इसलिए उनको मालु मेरे पास माट्रियल साइंस मेरे पास है क्या है उनके पास साइंटिस के पास सोल साइंस नहीं है क्या नहीं है सोल साइंस नहीं है तो मेरे पास सोल साइंस के लिए आते है और बेज ऑप लॉप नेचर और बेज ऑप प्रिंसिपल नॉट विपॉइंट उनको विपॉइंट चाहिए भी नहीं उनको दो जैसे मैं कहता हूँ कि ये ये दुनिया जो चलती है भोतिक विन्या उसमें प्रिंसिपल होता है और प्रिंसिपल सबके लिए क्या है एक है एक क्यों से पानी होगा आप किसको बिलिव करते हैं डिजन मैंटर इसे लौफ नेचर उसमें कोई धर्म भगवान गुरु फेथ नहीं आए दिश्कों इसको स्कूरिच्छ नहीं साइंस चाहिए फेथ नहीं चाहिए व्यूपॉइंट नहीं चाहिए इंडिविडल बिलिफ नहीं चाहिए प्रिंसिपल चाहिए आप समझे तो इसी लिए आपक नहीं को इसलिए इसको नहीं को सकते हैं नहीं को यह चाहिए और यूपॉद्सार्य करस्ग करने लोगई उस जानूद नहीं को और इसे लिए इसको युनिएर्सली इसेल स्क्तेश नहीं को लोग सकते हैं इस whiskey अ कितुत श्यूज मत birthday और अगर आगे बढ़ना है, तो आज में तो कल में ने कहा, वो समझना पढ़ेगा, आप समझे है, आज में तो कल समझना पढ़ेगा, अगर आपको आगे बढ़ना है तो, अगर व्यूपोइंट के आधारती तो सब लोग अपनी जगा पे सही है ही, there is no question and no doubt, everyone they have own choice, so there is no question about the choice, मेरा प्रस्ना, choice के ऊपन नहीं है, आप युनिवर्सल तू समझने के क्वश्ची करों, जहां choice नहीं है, वो आप नहीं मानोंगे तो बहुत है, मुसल्मान कहेंगा, मैं पुद्र जन्ब को नहीं मानता हूँ, उसका नहीं होगा, खुद्रत का कानून हमारी individual मान्यता के उपर काम नहीं करता है, चाहे हिंदू है, चाहे मुसल्मान है, चाहे क्रिश्चन है, चाहे और कोई भी कास्ट है, मगर खुद्रत का कानून सब के लिए एक है, क्या है, अगर आपने कर्म चार्ज किया है, तो आपको कर्म कापल मिलेगा, अगर आप पुद्रत का कानून करता है फिर्वन कि उसके अपर कुदरत का आनु धी काम रिब करता है। इसी लिए इसलिए आपने दो भूपेंट कहान है। दो भूपेंट पहले आपने बोला के धुदरत ही भगवान है और आपने का भगवान धी मुझे पूर्ट बश्यों से नियुक्त अप जोबी आप जो भी आप्पेंट करो तो भी आप ग़ेंगे प्सम्झेड प्डद आपके पास कोई प्रिंसिपल नहीं strategy is a much strategy. When you explain it, at that time you are very powerful. But when I ask you the question, then you hire it yourself. प्री अप्राइब जो भी आपने हम नहीं हम जाद हम लोगो इतना अप्षित एक सनी उपर जो सचाई को तूपी रहे है? तो इसलिए तो कहने का मजब यह है, इसलिए कि हर बात के अंगर आगे बढ़ना है, तो युनिवर्सल प्रूथ के कोई ओनर नहीं होते हैं, और कोई क्रियाटर नहीं होते हैं, इसलिए उसको कुद्रत का काम बोलते हैं, जिसको कोई बनाते नहीं है और जिसके बाहर कोई हो सकता है जिसके बाहर कोई होने शकता है जन वीक्तियों को भी अपने जीवन मेर प्रस फरण या बिकॉज हथ इप laba जलकॉम देगा इसको, आप जानते हैं पिछले अथर में अपने कौन सा कर्म किया, जो मेरी ने चल रहा है तो उने उसकी फील को कर सकते हैं जो मुझे में प्रक्रिश्ट है, क्योंकि उस बोड़ी में जो बहुत किया, क्योंकि यह बोड़ी जो बेद चला लिए, इससे मैंने अगर मेरी स्वोजी निख्रिष्ट है तो जाईगो मुझे लोवर बोडिग ली अगर में इसको अच्छे करम करें तो जाईगो तो ने आप डाइवट करते है बात में ने क्या कहा है आप जो अभी कर्म की भुगतान कर रहे है उसका कौन सा कर्म का फौल है वो आपको मालूम मैं यह कहना चाहता हूं नहीं मालूम थीक है बट यह इनफ है इनफ है तो मैरे कहने का मतब यह है इसलिए हमको जो फल देने वाला है इसको मालूम है कि आपको यह फल देने के लिए कौन सी परिस्तिती पैदा करना है सुख के लिए यह दुख के लिए यह दुख के लिए और उसका नाम है खुदरत नेचर कहो, खुदरत कहो, जो भी कहो चिम्झे? और वो खुदरत, खुदरती कानून के मुताभित आपको रिजल देती है उनकी मर्जी के मुताभित नहीं आपने जो कर्म किया है वो आपका सिधान के मुताभित खल देगा आपने जो कर्म किया है उसका सिधान के मुताभित फर देगा आपने जो कर्म किया है उसका सिधान के मुताभित अपनी मर्जी के मुताभित नहीं देगा और इसलिए जिसको स्प्रिच्छल मार्ग में आगे जाना है इसको ये समझना जरूरी है जिसको धर्म में रहना है उनके लिए धर्मिक बाती जो समझते उसमें डीप में जाओ, it is okay, and there is no question at all, there is no question, उसमें की ब्रसना है ही नहीं, आप समझें नहीं, इसको ब्योन जाना है, तो उसके लिए science है, बाकि सभी धर्म अपने व्यूपॉइंट से सही ही है, उसमें कोई query question नहीं है, और सबको अपना धर्म मानना संपून है, ऐसा सबको अधिकार है, और इसलिए यह कोई special बात नहीं है, कि आप जो कहते, आप जो कहते, आप जो कहते, आप जो कहते, वो correct है, वो नहीं है, वो आपका viewpoint है, और viewpoint में आपका faith है, वो सब की बात है, मुसल्मान भी कहें कि I am 100% fake, Christian भी कहेंगे I am 100% fake, Hindu के जितने भी दर्म है, सब लोग कहेंगे I am 100% fake, तो यह कोई नहीं बात नहीं है, यह कोई नहीं बात है कोई, this is new things, everyone there, फिर भी कहेंगे आपका और मेरा अलग है, आपका बगवान मेरा बगवान अलग है, आपकी मनेता मेर मनेता अलग है, आपका follow up, मेरा follow up अलग है, because it is viewpoint, आपको आपनी तो कर्सिवकारना पड़ेगा, fact is fact, fact को viewpoint नहीं होता है, viewpoint fact नहीं होता है, और इसलिए viewpoint है, तो हमको यह भी कहना पड़ता है, मैं मानता हूं, मेरा faith है, मेरे understanding है, और मैं 100% believe करता हूं, यह सब की बात है, और स सब बोलते है, सब धर्मवाले बोलते है, सब ही follow up, यह कोई नहीं बात, जिसको भी मानते है, वो faith सही मानते है, आग भी, रे बगवान की बात छोड़ दो, जो गुरू को मानते है, उसमें भी faith होता हूं, 100% faith होता है इसको, तो यह कोई नहीं बात नहीं है, it is a individual matter, yes please, I have a question So, do you believe then, if you say the atma is, you are talking about is all nature, is the law of nature, नहीं पहले आपको नहीं आपको नहीं आपको नहीं आपको नहीं आपको नहीं आपको नहीं कर दो, scientifically, तो अच्छा रहेगा, ताकि वो को समझ में कहा कि नहीं क्या है, okay, मगर ब्रीप में करोंगा कि वो इसके नहीं जादा है, it will take time, और नहीं करोंगा, प्रिंसिपल क्या है, ताकि आप सब को समझ में आपको नहीं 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 आप छे सनातन सत्वों का टोटल is equal to कुद्रत सास्वत का मतलब होता है permanent eternal मतलब सास्वत eternal is an English word उसको हिंदी में कहेंगे सास्वत याने permanent जिसकी beginning और end नहीं होती है क्या नहीं होती है इसलिए उसको सास्वत कहता है six eternal elements elements का मतलब होता है तत्व ये किताब में भी, विधायन में भी, जैनीजम में भी और इट्सो पर जाती है अभी उस नहीं किताब में इन जाती है यह तो आप उसों के कहां लिखा है इसलिए में आपको वोल तिया है एनिवे चलती है और सब कर दे में प्रश्ब का कुम साई ब्लमाにब भी बता दूब आपको सबसे पहला तत्व है चेतनत्व, क्या क्या है सर्म इससी आठाते हैं किसे आता हैं рахa न किको पांण को आता हैbread किसे दूसरा टत्व ऐता हिके आज przeci स्ब्सक्राइब को जोश्बाइब करिको हैं नोगों में आता हैं यहे वीद आणीर दॉसरा झात्वा क्या है तो दूसरा जड़ तत्व है तीसरा तत्व है आप पर आगे जाने के बाद मेरे को नहीं मादूम है इसलिए में स्लोली साउंडली एंड सिंपल भासा में उसको एक्स्पेंड करने की कोशेद करता हुँ ताकि समझ में आजया आपको में सास्त्रों की गूड़ भासा का सब्दो प्रयोग नहीं करता है तो पहले आत्मा बताया है शेतन तत्व है दूसरा बताया है जड़ यह सरीर भी जड़ है और पाथ इंद्रियों से जो अनुबह में आता है वो सब जड़ है तीसरा है तीसरा कत्व गति सहाय क्याने मोसन क्या बताया है मोसन समझते हैं गति सहाय यह दुन्या मोसन है स्थीर नहीं है तो यह तत्व है चोथा फूर्थ स्थिति सहाय है स्टैबिलीटी हम बैठे है वो सित सहाय है चलेंगे गति सहाय है यह यह एलिमेंट से पाचवा तत्व है ताइम तत्व है ताइम तत्व है परमेनें बट अवस्त्या में टेंपरी रिफॉर्म में काम करता है अधर्वाइस जो टाइम तत्व नहीं होता है तो how you can identify your life and your suffering, is it possible? नहीं, तो time तत्वा is permanent, मगर अवस्ता में हमको help परता है, अवस्ता को समझने के लिए, कि यह वक्ति का जन्म अभी हुआ, यह मृत्य अभी हुई, time तत्वा, तत्वा permanent, अवस्ता में temporary काप परता है, और last है, six, space, क्या बता है, space, अवकास, यह छे तत्वों के आगे और कोई तत्वा युनिवर्स में नहीं है, और इसी से दुनिया चलती है, इसी से दुनिया, और हमारा body है, वो एक ही तत्वा का है, इसको कहते है, जड़, और ज़़ तत्वा की five branches है, पूत्वी, पाड़ी, वायु, अग्नी और आकास, मगरे पांचो तत्व का एक नाम क्या है, जड़, सरील किसे बना हुआ है, जड़, इसलिए उसको जड़ बोलते है, और जड़ को जलाया सकता है, छेतन को, आयकी तत्वा का है, तो यह छे तत्वों से दुनिया चलती है, अभी हम सब यहां इकटी हुए है, यह भी एक सर्कम्टांची से है, अभी उसमें छे तत्वा कैसे काम करते हैं, मैं आपको जड़ करता हूँ, बाद में हर अवस्ता में आपको समझना है, बस, same process, अभी हम यहां बैठे हैं, छेतन तत्वा है, yes or no, जड़ तत्वा है, yes or no, गति साइक है, हम हाथ हिलाते, ब्रीद लेते, ब्लर सर्कुलेशन, यह सब गति साइक तत्वा है, तो तीसरा तत्वा, गति साइक तत्वा है, स्टिति साइक तत्वा है, स्टिति साइक तत्वा है, अच्छा, टाइम तत्वा है, yes, स्पेस तत्वा है, तो अभी आप दिमाग से सोच लो ये छे तत्वों के हैट के बिना कोई भी अवस्ता हो सकती है सोचो दो मेंट के लिए एक्स्प्रेंड में क्या इसमें छे तत्व नहीं है ऐसा आप सोच के बताओ मेरे को आपने देखी हुई सुनी हुई कोई भी अवस्था बताओ जिसमें ये से तत्वा नहीं है मैं अवस्था की बात कर रहा हूं नो? ओके अब्याद कर आप सिक्स थिए सिक्स थिए भी झालत प्लाओ कोई भी जीव की अवस्ता ये छच्छे तत्वों के अलावा हो सकती है नहीं हो सकती है एनिवे तो कहने का मतब यह है सोल तत्वा इस परमेने कुद्रत तत्वा कुद्रत है उसका काम दुनिया चलाने का है पर है यह है पर दोलाव निचर नो के मर्जिस है और खुद्रत का कानू अपने कर्मों के आधार से फल देने का मिडिया है रहे लाइक टीचर दे गिव लिजल्ट तु आप एक्जाब आपने कर्मों के इस प्रमें का दूप नहीं कर सकता हूं यह रहा है में अपना मातापिता सेलेक्ट नहीं कर सकता हूं मगर मेरे को मिलता तो है then who select my parents who? कर्म कुन सा है? वो मेरे को मादून नहीं है तो who give you the result to me के this is your parents फिर उतराग है ने वही cycle आई में तो आपको वही बात accept परने पड़ती है तो अपको दर्ती से उपर हो भी तो इसलिए कहा कि आपको ये सिध्धान के रूप में जो है वह आपको स्विकार करने पड़ेगा आपकी सोच को ब्रॉड करने के लिए स्मित करने के लिए जो आपकी सोच ए वो सही है, और सब की सही है, क्योंकि उनका format fix है, क्या है, format क्या है, fix है, तो वो तो रहेगा उनके पास, हमको format से आगे जाना है, format is not a wrong, format is a relative truth, and relative truth is a individual truth, हमको जाना है, universal truth में, that's it, that's the difference, तो universal truth के अंदर, soul है, law of nature है, और law of nature के आधार से, हमारा जीवन का suffering है, हमको नहीं मालूम के कल क्या होने वाला है, उनको मालूम है, they create the circumstances of suffering, so he knows about your cause, right or wrong? तो ऐसे दुनिया चलती है, cause and effect, cause and effect, प्रस्नों यह होना चाहिए, तो अगर यह जनम्रण के चक्कर में से हम छूटना चाहेंगे, तो कैसे छूट सकते हैं? जहां तक अग्नाण है, वाद तक राग्डवेस है, वाद तक रोधमान माया लोग है, वाद तक कर्म है, और वाद तक जनम्रण की cycle है, तो प्रस्नों यह होना चाहिए, कि हमारी cycle of rebirth, cycle of suffering, and cycle of cause and effect, हम कैसे बंद कर सकते हैं? प्रस्नों यह होना चाहिए, बाकी सब बात है viewpoint है, हमको viewpoint में deep में नहीं जाना है, don't waste our time, fundamental में जाना है, विच्ति बास समुन में आगे ने, soul, kudrat and kudrati rachna, अभी हम तो बैठे हैं, वो kudrati rachna है, किसके rachna है, kudrati rachna है, हमको किसी को मालूम ने था, एक मेना पहले कि हम को यह आना है, इस समय में आना है, हम दोसों को मिलेंगे, किसको मालूम था, नहीं था, ठीक है, यह संजो किसने बनाए है, kudrati rachna, क्यों बनाए है, यह संजो क्यों बनाए है, उसका में ने उत्तर दे दिया है, कर्म का, कर्म, kudrat, circumstances, इस आइकल मालूम होगी ने, मैं आप बात का हूँ, आप सिर्फ सुनो, सुनो नहीं, लोजिकली आपको समझने की कोशिस करो, क्योंकि यह साइंस है, this is not a story, and this is not a कथा और प्रवच्चन, कि आपको सिर्फ सुनना है, यहां आपको मोका दिया जाता है, कि आपको नहीं समिझ में आता है, तो you ask me a question, बाकि मैं कथ करूंगा, you have no right to ask me a question, just to listen it, maybe you, आप समझे यहां, नहीं समझे, right or wrong, तो वहां कथा में तो क्या होता है, वही रामा है, वही माभरत, जो 5-6 सुनते हैं, 95 years में, वही सुनते हैं, लेकिन बचना बृत में ऐसा नहीं हुआ, बचना बृत में ऐसा नहीं हुआ, बचना बृत म बचना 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 बचन और उन्होंने सभी जवाब दिये at the end उन्होंने बोला की whatever the questions you have I will answer and he answered but he also had people write it down when the question was answered when what he was wearing at that time so basically he's proved it at this time at this place he was sitting this way facing east or west this is what he was wearing and this is the person that asked the question the person who asked the question has written his name so because that Vachnaamut it's one of the Shastras that Swaminaram Bhagawan had discourses during his life he only lived 40 years of his life about 218 years of his life so he didn't do pravachans basically his scriptures the scriptures were the scripture that he has written is questions answers and so whenever after he was passed away after he was gone he had Gunaatit Sant because before he passed away he said even though my physical form is not here my Atma is gonna be inside him in Gunaatit Sant and even even after he passes away it will be passed on from generation to generation but not the blood generation only Gunaatit Sant so he says whenever whenever you feel that you need to talk to me or you need to understand the scriptures after I'm gone this is the person you need to go to so he assigned basically and he told his Hari Bhaktos that you can still experience my happiness my Sukh through the sun it is okay but our topic is not present the Guru the Guru the Guru the Guru basically he only goes by the book that he has been given from generation to generation in his in his but you are saying I don't want to do you pull out so my I don't want to do I only want to do I don't want to do there are so many examples it's nothing and I don't want to do that if I have any questions I can ask you this answer which is where I don't want to compare who is going to come to you no matter but anyway we don't want to do some questions and the other is okay मैं क्याव माक्त तो कि मुझे एक्स्पेंग करूछू, मैं एक्स्पेंग कर रहा हूं, वो प्रवच्छन के फ्रम में नहीं कर रहा हूं, क्वेश्चन आचे के फ्रम में ताकि आपको प्रस्ना करने का मुखा मिलेगा, अगर मैं प्रवच्छन करूगा तो आपको मुखा नह और किसी ने नहीं किया है, that is not my explanation. He is taking forward us with commitment. Am I right? What is he saying? You are taking us forward with commitment. मतलब forward मतलब सम्झाले है? अगर नहीं जाओता है? Oh yeah! अगर नहीं जाओता है? Yeah, yeah. उन्हों तमने convince कर रहा हो, कि मैं जो कहूंगा वो आप मैं आपको explain करता हूँ, और आपको लगे है, कि नहीं बात सही लगती है, then you accept it. Not like I am, मैंने कहा, इसलिए accept को. और इसलिए मैंने कहा, जो भी बात मेरी है, वो universal truth है, और law of nature के उपर depend है, वो मेरे उपर depend नहीं है, ना मेरे गुरू के उपर depend है, ना मैं यह दुश को भगवान मानता हूँ, इसलिए उपर depend है, और जो विक्ति इस दुनिया से जिन्होंने मुक्ति पाई है, जन्नमण के चक्कर से में, उनको यही universal truth समझ में आने के बाद, यह दुनिया में से उनके अंदर अगनार निकल जाता है, राग्यस निकल जाता है, कर्म निकल जाता है, जन्नमण बंध होता है, तब ही वह मुक्ति का अनुभव कर सकते हैं, विदाउट बोड़ी जे सोल का अनुभव कर सकते हैं, यह देट इस साइंटिफिक एक्स्पानेशन, फिर इसमें धर्म, गुरु, भगवान, रिच्वर्स बीच में नहीं आएगा, तो मैं एक्स्प्रेंट इस और इसलिए मैंने कहां, कि हमको अगर इस दुनिया से मुक्ति पाना है, तो हम कैसे पास सकते हैं, मुक्ति का मतलब होता है, जनम्मरन से मुक्ति पाना, कर्म के बंधनों से मुक्ति पाना, सफरिंग से मुक्ति पाना, तो वह कैसे पास सकते हैं, तो जहां तक अग्यान हैं, वहां तक तो संभव नहीं है, जनम्मरन लेना ही है, जनम्मरन लेना ही है, तो अग्यान का कैसे मीटे हैं, और अग्यान के लिए ग्यान नहीं चाहिए, विज्ञान चाहिए, क्यान चाहिए? विज्ञान is a universal truth and ग्यान is a individual viewpoint. और सबको ग्यान ही कहेंगे, आप राम को मानेंगे, वो भी ग्यान है, आप क्रश्न को मानेंगे, वो भी ग्यान है, आप महविर को मानेंगे, वो भी ग्यान है, आप सीव को मानेंगे, वो भी ग्यान है, कोई क्राइश को मानेंगे, वो भी ग्यान है, कोई क्राइश को वह भी ज्यान है, आप किसको कहोंगे कि who is wrong, कह सकते हैं, मतलब मैं ज्ञान की बात नहीं करता हूँ, विज्ञान, इसलिए मैं का law of nature, और इसलिए मैंने science बता है, spiritual science, science on a base of principle, it's not viewpoint, it's not viewpoint, तो हमको संसार से मुक्ति पाना है, तो दो बात को समझना हमारे लिए आवश्यक है, who I am, really speaking, मैं कौन हूँ, वास्तर में, शरीर हूँ या आत्मा हूँ, not relative, really, really का मतला मतला है, fat, relative का मतला मतला है, socially, my question is not socially, really speaking who you are, आत्मा हूँ, वास्तों में मैं सरीर नहीं हूँ, आत्मा हूँ, तो पहला ग्यान यह चाहिए, इसमें कोई धर्म, संप्रदाय, गुरू, भगवान, रिच्वर्स, बीच में नहीं आता है, मेरी हर बात में नहीं आएगा, okay, तो मैं आत्मा हूँ, मगर मैं जेता हूँ, सरी की अवस्था को निकालना नहीं है, सरीर की माननिता को निकालना ही है, अग्नानिता निकालना, मैं सरीर नहीं हूँ, it is more than enough, फिर सरीर क्या करता है, सरीर क्या फॉलो करता है, सरीर के गूरू कोन है, सरीर के है भगवान फोन है, यह है। that is not my subject, because I am a soul and I am totally separate than body, अगर मैं इस बर्द में राम को मानता हूं, नेक्स बर्द में कर्ष्ण को मानूँगा, इसके बर्द में मायुड को मानूँगा, इसके बर्द में सीव को मानूँगा, हो सकता है, बट इस अ मैटर आप बाड़ी और सोल, इस अ मैटर आप बाड़ी और सोल, सोल मानेगा के बा अभर्त कैसे ने हमारी कर्म के आदार सी मेरा बर्त होता है कि अपकोश महीं हो सकता है कि यह बारी में से दुसरी बारी में जाएगा तो दुसरे बगवान को नहीं माना शकते हैं और मैं ऐसा परूब दाओ कि इस बर्त में आप पांच भगवान को मानते और पांच गुरु को मानते हैं एक बर्ती बात करता हूँ Is it true or not? मैं एक्पर नहीं करना चाहता हूँ फिर आपको नहीं सबस्द में आगा तो एक्जामपल दोंगा आपको एक ही बर्त में आप अलग गुरु को भगवान को आप मानते हैं या नहीं या कोई मान सकते हैं या नहीं मान सकते हैं कोई विक्ति मानते हैं कोई विक्ति नहीं मानते हैं प्रसन नहीं एक ही धर्म की बात करता है एक ही बर्ती बात करता हूँ अग्ण गुरू ये कलिया होगा परसो होगा परसो होगा ऐसा हुदा या नहीं हुदा है गुरू आपको जो कहेंगा इसको बगवान मानूंगे निए जो आपको गुरू में विश्वास आगेगा वही तुम्हें कहता हूं, आपको गुरु में विष्वास आगया, मैं गुरु जो कहेंगा, वही अप फ़लो करोंगे, बात वही हो गई मैं वही कहता हूं के हर गुरु के पास अपना धर्म का सास्त्र होता है, और वह बगवान को मनते हैं, और आपको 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 मनते हैं, अगर अगर आप कोई गीता के गुरु के पास जाओंगे, तो वह क अब क्राइश के पास उनके फ़रोज के पास जाओंगा तो बहुत हम बानते हैं कि क्राइश भगवान हमारे साथमन भी लखाए और एक्ष्पेंट करेंगा फिर बात आगे विवपॉइंट फिर बात आगे विवपॉइंट विवपॉइंट फिर आपके बदिये सुची आपकी यह सोची जिस ने में बढवान की फोन को सोची यह तो क्रिष्म हो यह और शुच प्रियो हुच को यह तो जाएंगु देवपॉई तर जायें गेड़ बदी में इसे ऐसे घर में जल के लिए जाओ स बेता हुग बदीश आप आप अंदोले कि आप हम इस लेक्रियों मरते वेखु इन गजार प्रश्म में अजित मैं इप कुछीने कॉछी आप सुनता हूं में कहा है ? तो इसलिए बताया कि हर वेक्ति को अपने पैदा होते ही जो धर्म मिलता है वो फॉलो करता है मगर जब उसकी संजोक मिलता है तो उसकी इसा रद्ध्या बदल दया तो में और टुगogen घृण कर रहा हूँ अगर किसी ने मेरे को कहा कि वए आप दू तो ढ Monthly Church इससे अच्छा जर्मतों जो मैं फॉल कर रहा हूं, एक्जाम्बल देता हूं, डोंट थिंक अबाउट का इम प्रिजुन तर नेम पर्टिकुर्लरी, मैं एक्जाम्बल करूँ मेता हूं, कोई कहता है मिया ब्रह्मार कुमारी मानता हूं, वहां से मोक्स मिलता है, आप आप ज अब इसको फोलो करें, आदमी इसको फोलो करते हैं, एक बत की बात करता हूं, अभी बोलने का नहीं है, मैं आपको सोचने का डाइन देता हूं, बोलने का नहीं, तो इसलिए हर व्यक्ति को एक ही बर्थ में अलग अलग गुरू के माध्यम से, अलग अलग बगवान मिलते ह मानते हैं, फॉलो भी करते हैं, और समय आने पर बदलते हैं एत ही बर्त में, और नेक्स बर्त में बदलने का तो कोई संजोग है ही नहीं, क्योंकि ये बर्त में बदल है, तो नेक्स बर्त में लास्ट मोमेंट में जिसको बिलियो करेगा, वो कहले हो लोगा, मगर ये बर्त मे मैं जैंदरों में पड़ा हूँ, वैष्णा में होगा, ब्राह्मन में भी हो सकता हूँ, कई भी हो सकता हूँ, depends on my last belief. It is not matter, के मैं अगर ब्राह्मन में पड़ा हूँ, तो मैं ब्राह्मन में पड़ा हूँ, next part is. It means you change your religious, you change your gurus, you change your God, you change your rituals, right or wrong? One person, they change the religious in the next person. So, this is common, it is not matter of questionable, but because our thoughts are limited, so we feel that what you believe is, is not that, need not. You are living in society, I am talking about that, it is a matter of you. How does it happen in your mind? It is not that, that the Swami and the Dharma of the Dharma has also been created. Yes or not? Yes or not? Yes. And Swami Nara doesn't go to the other side of the Dharma, that is not correct. You understand? So, you don't go to the other side of the Dharma, Swami Nara. This is the word of the Dharma, you leave the birth of the Dharma. So, Swami Nara doesn't go to the other side of the Dharma, you leave the birth of the Dharma. This is the word of the Dharma. You say it, you don't believe it. No, it is not. So, if, well, this is what I believe. If I'm more... No, you don't believe it. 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 Yes. That's true. I don't believe it. I don't believe it. You don't believe it. I'm going to explain it. वो हमारे बिलिप हो सकती है, सब के बिले अलग लग है, और वो भी समय समय पे परिवर्तन होती है, यह बात आपको स्विकार नहीं परेगी, एजा सोशली, I am not talking about the individual, तो यह परिवर्तन की बात है, और जहां तक आपको ultimate नहीं मिलेगा, वहां तक यह होता ही रहेगा, होता ही तो इसी लिए मैंने कहा कि अपने जीवन के अंदर हम जो मानते हैं, उसी को ultimate मानना वो सबका अधिकार है, मगर जो लोग open mind के होते हैं, वो दुसरों की बात समझने के लिए, स्विकार करने लिए अपने आपको आगे ले जाने के लिए तयार होते हैं, मगर जो लोग कहते के नहीं, यह जो मैंने जो मानता हो जो, वो ही करेक्ट हैं, और दुसरी बात मेरे को नहीं समझने हैं, तो वो जो मानते हैं, वो सही हैं, तो इसलिए आगे बढ़ने के लिए आपका open mind होना जरूब है, don't reserve yourself, okay, कोई भी scientist को पुछोंगे, आप जो मानते वो ही मानोंगे, आप scientist बन सकते हैं, research कर सकते हैं, कोई भी scientist, बचपन से जो भी मानता है, उसे कोई मानेंगे, तो वो scientist बन सकते हैं, जो बन सकते हैं, open होगा तो भी बनेगे लिए, वो कहेंगे मैं research करूँगा, research करूँगा, फिर कुछ पाऊंगा, इस में पी आगे क्योंकि वो क्या है निए ओपन है फ़र मों कहेंगे कि नहीं में उसके आगे कुछ नहीं मानता हूँ इसका अन्न सकता है नहीं नन सता है इसक्रफ़ार ओपनेस तो नो दफैट अगर आपको यह दुनिया की सच्चा जानना है तो आपको ओपन होना पड़ेगा मेरा वो सच्चा ऐसा मानोंगे तो उसका मटब आप ओपन नहीं हो मेरा गलत है वो भी मानने की ज़रूत नहीं मेरा सच्चा है मगर उससे आगे भी कुछ हो सकता है ऐसी सोच होगी यह आपकी ओपनने से वो क्या है? ओपनने से तो आप जब सुनेंगे, समझोंगे, फिर आप ही कनल से निकारों, यह क्या है, यह मेरी सोच भी थी, और उन्हें ने सोच दिया, फिर आपको जो लगे, जो एड़वांस, मैं उसको फूलूं कर, वो मेरी भी नहीं है, आपकी नहीं है, मैंने तो अनुभाव पेस किया, क्या क है, मैंने कहा कि मैं जो बात कर रहा हूँ, वो युनिवर्सल टूथ की बात है, यह मेरी बात नहीं है, और मैं बात करता हूँ, वो लो ओफ नेचर है, वो मेरी बात नहीं है, तो इसलिए मेरी बात नहीं है, यहाँ आपकी जो, आपकी लेवल उप अन्रस्टेंडिंग है, और मेरी लेओफ़ मेरे से कि इसको आप कमेर करना है सची सची जूटकी बात तो ये आप जब ओपन रहोंगे तभी आपको ये बात समझ में आएगी मगर मैं कोगा मैं राम को मानता हूँ राम क्या अवला किसको ने मानता हूँ तो और कोई विद्थी बात कर सकती हूं कर सकत हैं उसे आगे ने पर सकते हैं उसमें रह सकते हैं उसमें कोई मना भी नहीं है हमको आगे बढ़ना है तो क्योंकि हमको अपने जीवन में बैठे हुए सब को मालूम है कि हमारे पास आज जो अंडर्स्टेंडिंग है वो अल्टिमेट नहीं है उसमें बहुत सारी कंफुजन वो सब सुखार करते हैं, इंटर नहीं, आउटर नहीं, सब बानते हैं, कि मेरी सोच के अंदर मेरे पास explanation नहीं है, मेरी सोच है, और सोच पक्की है, मगर उसमें लॉजिक नहीं है, वो मानते हैं, तो इसलिए जो लोग लॉजिकल हुँ उनकी बात आप समझने के लिए, सुनन ब्रोड करना है क्या करना है और ऐसी बात करो ऐसी बात समझो कि जिसमें कोई कॉंट्राडिक नहीं निकारे क्या नहीं निकारे या तो शिकार करें या तो नो शिकार करें बगर उसमें option ने होना चाहिए option किसमें होगा relative truth में आप कहूँघे मेराम को मांता हूँ ये कहेंगा मैं कर्श को मांता हूँ ये कहेंगा महौर को मांता हूँ तो जो सायंट भी बात इसमें स्विकार कर रहा औब option नहीं होता है that's it तुसमें क्या होता है an我很 उसमें क्या होता है उसलिए सब क्या होता है अलग अलग होता है ठाइट करो या धरमय अज मैंने कहा मैंने भगवान के बात क्या दो मन कछिते हैं अनामी होते हैं ऑरूपी होती है जन्म disparate में उसको नहीं मानता है कोई आपके आपके पास क्या नहीं है यह तो साइस में आपस नहीं होता है ओ रिलेटिव टूथ में आपशन ही होता है कि यस प्लिज नाव एक बरत में भी होता है डिफरेंट बरत में भी होता है बहुत है बहुत हर करेंगे अगर आपकी बात बराबर हैं अगर मैंने उस समय एक्स्पेंट जो किया था कि इस बरत में पैदा होते हुए आपको दर्म मिलाए वो नुएक्स बरत में हो सकता है वो कंपल सरी नहीं एक उमैंने ऐसे कहा तो अगर आपने सुना है तो और अभी आप मैंने बर्थ की बात का था अभी आपने देट की बात का तो इस हो के अगे नहीं है तो मैंने वही तो कहा है आपकी लास्ट मोमेंट में जो बिलिप है वही बिलिप क्यारी फोरवड होती है वही क्यारी फोरवड होती है उसमें कोई क्वेस्टन नहीं है तो यह बहुत बड़ा साइस है और आपको जे बात से इतना घर्व होना चाहिए कि इतना बड़ा साइस आपको मैं दो घंटे में एक्स्पेन कर सकता हूँ और दुनिया के कोई विवक्ति एक स्क्रिप्टर भी दो घंटे में एक्स्पेन नहीं कर सकता है और मैंने आपको यूज साइंस बता दिया इन अब्रीफ फंडामेंटल मैंने भगवान की डेपनेशन दिया आपको कुदरत की डेपनेशन दिया कर्म का फल कैसे मिलता है वो दिया कुदरत की कानून से जर्म होता है कर्म से होता है कर्म की भुक्तान होती है तो खुद्रत करवाती है और मैंने ये भी कहा कि कर्म अगनान से बनते हैं और अगनान नहीं होगा तो कर्म नहीं बनेगे यहानि मैंने आपको फूल फॉर्म दे दिया विजिन टू अवर्ड अगर आपको समझना है तो बिगिनिंग से लेकर एंड मैंने आपको ब्रीप में दे दिया ब्रीप में आपको बता दिया है तो यह इए मेरी कोई भी बात कि अंदर आपको ऐसा लगा कि मने रलीटिव यूपइंट बताएit मेरी कोई बात के प्रेजंटेशन में रीलेटिव यूपइंट है रिलेटिव का मतलब टाइटल आप पर्सन आइधर और आइधर नेम आप दे गौर और नेम आप दे रिलिजियन यह तो आता ही नहीं है इसलिए मैंने कहा युनिवर्सल टूट्स, स्प्रिच्वल साइंस, लौ अफ नेचर यहां कोई भगवान, गुरु, धर्म, क्रिया की बात नहीं आई और इसलिए उसको सनातन कहते थे और हमारे चीज नहीं भी हम गौर्ड जिसको मानते हैं चाहे आप इसको राम कहो, क्रिष्णा कहो, माविर कहो, सभी गौर्ड जिसको मानते हैं, वो सभी लोगों ने यही सनातन सत्य का अनुभव करके इसी टाइम उन्होंने एक्स्प्लेइन किया था मगर उसके जाने के बाद, उनके ही परमपरा में लोगों ने यही सनातन सत्य को रिलेटिव सत्य में ट्रांसपर करके संभरदाय बना दिया और सम्प्रदाय बनाने की बार सम्प्रदाय को पक्का करने के लिए रिलेटिव सत्य कोई सरनातर सत्य माना उन लोगों को मनवाया यानि साइस वहां से क्या हो गया? कत्म हो गया फिर व्यूपॉइंट रहा और अगर व्यूपॉइंट इस आप साइन्स दूनना चाहोंगे तो नहीं मिलेगा है यह टू गो वियोंड दर रिलेटिव ट्रॉस तो सभी दर्मकुरों ने बता है ओरिजिन जो है न जिसको हम बहुत मानते हैं वो सबने यही साइन्स बता है यह साइस कुई नया है नहीं है इस चेकर नहीं नहीं है वो तो है ही है मैं तो अनुभाव करके एक्स्पेम किया है आम नोट क्रियेटर आप सम्झेल है तो इसे लिए यह भगवान की परोड़ समने बता है यह की नहीं बात नहीं है गीता में भी लिखा है, मैं पाने से जलने वाला नहीं हूँ, और उने से जलने वाला नहीं हूँ, आप समझे नहीं, तो ये सब बाते बताईए, वेजान्ज में भी है, जैनिजम में भी है, जैनों के आगम में भी है, ये प्रिंसिपल तो सब के अंदर है, मगर प्रिंसिपल को science के form में explain नहीं किया गया because they try to present the religious as a rituals और इसलिए वहाँ science नहीं आया block हो गया, क्या हो गया बगि science कोई नहीं बात नहीं है मगर आप जो viewpoint से देखोंगे तो वहाँ science नहीं है, वो relate दो सकते हैं क्या है तो यह interest के बात है और अभी आपको भी प्रस्न करना है अभी मारे बहुत सारे ससन YouTube के अंदर है कमले साने जी आप डालोंगे नाम मेरा तो बहुत सारे ससन गुजराती में भी है और हिंदी में भी है आप सांती से उसको सुनने की कोशिस करना पिर कभी भी ऐसा लगे तो मिताली को भी प्रस्न कर सकते है और उनसे समाजा नहीं मिले तो उनके माध्यम से मेरे को भी प्रस्न कर सकते है नगर पहले आपको उसको समझने की कोशिस करना या सुनने के मेरे सोच उनकी राए किया मेरी बात या नहीं वह पिला अपने आपको एक्षाप कर रहे उनके बात व्योपने और या ब्लिए पले इनने एक्षर कुर पर भाव मत्म होगा कि आपको कहा जा रहा है कि अलकए तो श्रोओ पक्र्रिप्र अगर उसमें आपकी तलती भी नहीं है जिस प्रकार के माहौल से आप बड़े हो गए उसी प्रकार के माहौल के आधार से आपके विलिप रहेगी और वोह विलिप आपकी पक्की ही रहेगी जहां तब कोई option नहीं मिलेगा मैं writer हो और सब के लिए एक ही है जब कोई आप्शन मिलता है तो उसको सोचने का मोका मिलता है, कि जो लोग यह बात करते में सोचने तो सही, अब है राइट और रहा हूँ, तो यह बहुत यूज़ सायंस है, दिरे दिरे समझने इकोशिस करना है, मेरा तो यही एफ़र्ट है, कि दुनिया का जो सनातन सत्य का सिधान्त, जो हमारे मुलभूत पूरुसों ने बताया है, वो इसको प्रिजेंट करना, that is the aim of my life, I never project my relative self, I never project particular gods, or gurus, or rituals, I try to project the universal truth science as it is, without my ownership and ownership, आप समझें, यह सायंस मेरा नहीं है, यह सायंस का experience मेरा है, पर इस यूनिवर्सल truth है, पहले भी था है, और रहेगा, यह मेरा बेज है, एनिवे, आप कोई प्रस्ना करना है, यह हुआ है यह क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि फिर मेरे को कुछ समय नहीं मिला, और आपने प्रस्ना करना था, वो हाइड हो गया, हे अंतर्यामी परमात्मा, आप हर एक जीव के अंदर विराजमान है, वैसे मुझ में भी विराजमान है, आपका स्वरूप, वो ही मेरा स्वरूप है, मेरा स्वरूप, सुधात्मा है, हे सुधात्मा वगवान, मैं आपको अभेदवाव से, अच्यन्त भक्ति पुरवत, नमस्कार करता हूँ, अज्यानता के वस, मैंने जोजू दोस किये है, वो सभी दोसों को आपके समक्ष जाहिर करता हूँ, उनके लिए, रिदय से, क्षमा याजना चाहता हूँ, हे प्रभू, मुझे क्षमा करे, क्षमा करे, और बार बार ऐसी गलतिया न करूँ, ऐसी आप मुझे शक्ति प्रदान करे, हे सुध्धात्मा वगवान, आप ऐसी कृपा करे की, हम में से भेद भाव निकल जाए, और अभेद स्वरूप प्राप्त हो, आप और हम, अभेद भाव से तन्मयाकार रहे, जय सच्चिदाने, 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 जय सच्चिदा झाल झाल